नमस्कार सातियों मैं हूं सुदेश खुमार और तिरची बात चैनल में आप सभी का स्वागत है सातियों जैसा कि आपको पता है हम हर रोज यहाँ पर एक विसेश मुद्दे के ऊपर चर्चा करते हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं जो हमने अलग से बनाया हुआ है स्टेडी चैनल है उसका नाम है knowledge net computer science सातियों हमारा एक अलग से चैनल है knowledge net computer science वहां पर हम इन सारे exams की तैयारी कराते हैं बहुती अच्छी तरह से बहुती बेसिक level से वहां पर कराते हैं तो साती अब program स्टार्ट करते हैं आज का प्रस्न है अजीत Master जी आज का प्रस्न है कि lockdown में बहुत सारे school ये बच्चों से तो फीस लेना चाहते हैं लेकिन टीचरों को उनकी सेलरी देना नहीं चाह रहे हैं यानि कि बच्चों से जबजस्ती फीस लेने की उनका प्रियास है कि हम बच्चों से फीस लें बच्चों से फीस ली जाए क्या कारण है उनका जो फीस मांग रहे हैं क्या उनको फीस लेनी चाहिए या नहीं लेनी चा लुह हालां कि उन प्राइवेट टीचर है उन प्राइवेट वास रिए हैं। उनके भी बज्चे हैं जो प्राइवेट संस्था बहुं किसी में कांव कर रहे ह। और वे भी डेपेंड हैं क्योंकि उनके भी बच्चे हैं उन्हें भी सेलरी मिलने चाहिए और दूसरी तरफ ऐसे माबाप भी हैं जो बच्चों की पढ़ाई ने होते हो भी अप्रेल और माई और जून अब चल रहा है तीन महीने निकल चुके हैं इनका कोई भी मतलब यह बच्च सपट्च कंदों ऑपर क्यों रखे हैं जो ती जो इस दोड़ की संसता है यह कहती है अगर टीचर को सेलरी मांगता है तो टीचर से कहते हैं कि हम सेलरी कहां से दें हम सेलरी कहां से दें हमें आगे से फीची नहीं मिल रही तो यह कहां तक सही है कहां तक गलत है क्या उनकी सेलरी देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए इसके बारे देखो उनकी सेलरी रही बात दोसरे तरफ गरीम आवाब कि दो चार महीने जो मैने बत्चे नहीं पड़े हैं, उन्हें मेरे इसाग से फीिश नहीं देनी चाहिए, क्योंकि बच्छा घर ही नहीं पड़ता, ऌ से इसाह gol में पास नहीं हो पाते हैं sleeps। और अब घरवेट रहे क्या वे उसे गुरु मंत्र दे आएंगे वहीं पर जागवल तुम बेटा पास है जागो ऐसे घुट्टी दे आएंगे क्या तब मेरा कहने का ताथ पर यह है कि सरकार को यह कानून बनाना चाहिए कि बच्चों से फीस ने ली जाए प्राइवेट जो स संच्था हैं उन्हें उनकी देने चाहिए क्यों जो प्राइवेट संच्था में जो काम कर रहा है वो भी उसके पीछे भी बच्चे हैं उनके पास भी उसका परिवार है जो उसके जो खर्च हैं वो उसके हैं रियल में और उन्हें बहाना मिल जाता है प्राइवेट तो मैं कैसे दे देंगे मैं मान रहा हूं कि आगे से नहीं मिला हमें देओ लेकर हम क्यों कहरें देओ भाई मैं यह नहीं कह रहा कि बच देओ आप खुद अपने अंदर यह देख के बताओ अपने ग्रेवार में ज्हांक कर देखो कि हम 10-15 साल से कमा रहे हैं क्या जो हमारे ज कर रहे हैं हमारे सांइस्था अपनावने कि पंद्रभी साल थे कमा क्तिते हम खा रहे हैं तो इनके जैर महीनी जैर महीने केम हम पूर्ती सकें आपम ने सौकट तो रहे मैंने गाड़ी और और्ड़ी और्म ब हाशार रूपय है मैं थे कम चल सके और लड़ी में थ्याजारी सलाग रूपय कहां ते लगCrो मैं यह नहीं कह रहूं कि आप हम पर ब्लेम लगा रहूं है मेरे कहने को ताथ पर यूँ है कि सरकार को ठोस कदम उठाने चाहिए कि मतलब प्राइवेट संस्था या सरकारी संस्था जो भी है यह लोगडान के दोरान जितने भी मतलशकूल बंद हैं तब तक कि फीशने लिज कि टीचरण को पूरी सेलरी दी जानेशायए क्यों उनका भी परिवार है उनका भी परिवार जब हम किसी अपने जो संस्था का आदमी है उसके हम चार या-पांच महिने की मदद नहीं कर सकते और जिसके बलबूते पह पर हमारी जीवन की रोजी रोटी है संस्था चल रही है कि आम उसके साथ भागिदार नहीं बन सकते उसके दुख में और दुख तो ये देश पर ये थोड़ी है उस पर पहली बार ये आया है हो सकता है कि आगे ऐसा को कोई रोग नहीं आए और मैं भगवान से परांथा कर दो ऐसा रोग नहीं भी आना चाहिए मजबूरी में ये हो रहा है और बचचे घरे सकूल में नहीं पढ़ते तो घरे सो ऑन लायन पढ़ रहे हैं कौन पढ़ लेगा बहुत से सकूल सब्सक्राइब नहीं घराएं जील ते ने करी जस्तरी जोफ लिए चैसे यसैने सफ पर जैसे भी की जए वहां वेक्ष YUMे रहें परिया उज और को अपया कि शुक्ड़े आप टी खरिए एक प्रीम होजित j Diamante आप छोटे से घर में रह सकते हैं, बन्द बाद नहीं बन रहा हुँ, वहाँ आपका महल बन रहा है, यह नहीं कह रहा हुँ, कि उस चीज मत करो, अपनी फैसलिटी अपने आप हैं, जह हम बच्चों को सिक्षा नहीं दे रहे हैं तो हमारा कौन सा अधिकार पढ़ रहा है कि बच्चों से ले लें पर मास्तर जी ओनलाइन सिक्षा दे रहे हैं कुछ सिकूल तो वो तो यहीं कहेंगे कि हम तो भाई बच्चों को पढ़ा रहे हैं हम तो फीच लेंगे तो यह क्या सकतर है मैं बच्छों के समझ में आ रहा होगा या प्र आके बढ़़ पा रहे होगे उसके बारे बताए थोरा सा यदि ओनलाइन से बच्छे पढ़ते तो मौभव क्यों भेज़ते सकूल भाई वहाँ से इंटरनेट से पढ़ते फोन पे सब तरीके के वीडियो आ रहे हैं अपने कोई चैनल पकड़ते उसे देखते कि दस्मी का मैत है दस्मी का मैत कैसे कैसे पढ़ाया जा रहा है उस वहीं से पढ़ लेते क्यों सकूल को फीच देते क्यों एक साल को जाते अपने ओन तो एक सहरा हूए वह लोगों को बहका आ जा रहा है कि बतल tempo हम पढ़ा रहे हैं लेकिन वास्ताब में बच्चे जब सकूल में नीफम नहीँ पढ़ते तो ऑॉन लाइन कैसे पढ़ लिगे नहीं सकूल में दो साल तीन साल से बच्चा पढ़ रहा है तब पास नहीं होर पढ़ाई पढ़ाई नहीं है तो बड़े बच्चों के लिए थोड़ा सा ओनलाई सही है लेकिन जो ज़्यादा चोटे बच्चे होते हैं उनके लिए ओनलाईन मतलब ज़्यादा मदद नहीं करती है लेकिन बड़े बच्चे जब समझदार हो जाते हैं तो उनके लिए ओनलाईन एक कारगर सावित होती है जो समझदार बच्चे हैं वो उसका उसी प्रकार से यूज करते हैं तो फिस लेनी चाहिए मास्ट्रों को उनलाइन पढ़ाने वालों से कोई फिस नहीं लेनी चाहिए क्योंकि जब बच्चे उनका भी तो बेरोजगार यह उनकी बे तो किसी कंपनी बंद है तो कंपनी शेल्टी नहीं दे रही और कोई अलग पर था है प्राइब साजिता हम काम कर रहा तो वहां से पैसा नहीं मिल रहा है बहुत कर रहे हैं पड़नाला में ग happier लेकिन उनका भी तोक पर रहे हैं सब जूट्य हार रहे हैं सब घर बेच्ठ हे हुए यह घरों में बंद है बच्चे बहाने लगा रहे हैं बच्चे ऑनलान नहीं पढ़ रहे हैं बह। कम बच्चे पढ़ रहे हैं कि कंदग दो चार पध्य पच्र पढ़ रहे हैं तो परने में परना नहीं है कि वह पढ़ाई है और पकर रहा है उसकी निगह में सब होते हैं और होन में कौन किसी देख रहा है कि आ तो मेरा कहने का है कि मेरे विचार से और लोगों के अपर रही है अगर फीच नहीं दी जाए तो वह कह देंगे कि भाई हम आगे से नहीं मिल रही तो मास्टर जी आपने कैसा दें भाई उनके भी बच्चे भी बच्चे हैं कि भाई वो मतलब एक उन्हें सेलरी मिल रही है ना मिल रही तो उनको भी खर्च है उन्हें देने चाहिए उन्हें बहाना मिला हुआ है कि आगे से नहीं मिल रहा यह मैं यह नहीं करा कि फोली ही पूरी सेलरी दी जाए कुछ ही सेलरी का 75% 80% भाग दे सकते हैं जैसे कि किसी की मतब्द 10,000 सेलरी है तो 8-7,000 रुपे दे सकते हैं तो मेरा कहने का ताथ पर यह है कि दोनों तरफ से बात सद सकती है जैसे कि हमारे टीचर है तो उनको हमें थोड़ी वह सेलरी भी देनी होगी जिससे कि वह इस विकर परिस्तिती से समझ सकें और इनको इस मतलब गटना है जो बुरा समय है इस पर काबू पा सकें तो ये जो स्कूल वाले हैं प्राइवेट जो स्कूल है इनका भी फर्ज बनता है इस विकर परिस्तिति से अपने टीचरों को उबारें क्योंकि जब कमाने की बारी आती है तो टीचरों के बलबूते पर ये लोग कमाते हैं और आज जब विकर परिस्तिति है उन टीचरों के उपर तो उनका ही अगर यह साथ नहीं देंगे तो यहाँ पे उन लोगों के साथ उन टीचरों के साथ ना इंसापी करेगा स्कूल डिपार्टमेंट तो सात्यों मैं आपसे यही कहना चाहूंगा कि अपने टीचरों को भी सेलरी दी जाए और जो माबाप हैं उनसे जो फीस है में योगदान दें तो मुझे उमीद है सात्यों आपको वीडियो पसंद आया होगा और नेक्स वीडियो हम बोजले लेकर आएंगे तब तक के लिए धन्यबाद